नमस्कार दोस्तों अगर हाँ तो उसका विज्ञान क्या है? क्या है वो टेकनिक? इसके बारे में इस वीडियो में मैं डीटेल में बात करूँगा इसलिए बनी रही है इस वीडियो में दोस्तों हम अपनी लाइफ में किसी भी सिचुवेशन को या किसी भी आदमी को एट्रैक्ट करते हैं वो ड फूल शरीर है इसके चारो तरफ एक एनर्जी बाड़ी है जिसको कि इंग्लिश में औरा कहते हैं यह औरा किर्लियन फोटोग्राफी में बिल्कुल क्लियर दिखती है जो भी इसकी वाइब्रेशन होती है टेन हर्ट, ट्वेंटी हर्ट, ट्वेंटी हर्ट, टू हर्ट, बच्चा बच्चे के साथ ही खेलना पसंद करता है दोस्तों मुझे याद है वो दिन 2004-2005 का जबकि लोग मुझे बहुत ही लाइटली लेते थे कोई भी कुछ कह कर निकल जाता था लोग बहुत सारे फंक्शन में मुझे बुलाते नहीं थे लेकिन जैसे ही मेरा मेडिकल मे सेलेक्शन हुआ एक गौर्मेंट मेडिकल कॉलेज में मुझे सीट मिली लोगों को देखने का तरीका बदल गया मेरे अंदर का कॉन्फिडेंस बदल गया मेरे रिलेशन से कौन से लोग मेरे साथ थे वो सब कुछ बदल गया क्यों क्योंकि मेरी वाइब्रेशन बदल गई अब इसी थेयरी को हम रिलेशन सिप में अपलाई करते हैं दो इनसान कभी भी तभी साथ रह पाएंगे जब उन दोनों की वाइब्रेशन आपस में मैच करेगी अगर मान लो कि कोई इनसान A और B दोनों एक साथ थे और अब B एग्जिट कर रहा है इसका सीधा सा मतलब है या तो A ने अपनी वाइब्रेशन को कमिया ज़्यादा करी है या B ने अपनी वाइब्रेशन को बढ़ाई है या कम किया है और इसके करण इन दोनों में वाइब्रेशन का मिस्मैच हो रहा है अब हमें mentally आदद पढ़ी होती है कि नहीं मैंने तो कुछ नहीं किया मुझे व बहुत सारे ऐसे लोग फिल करते हैं, ऐसा महसूस करते हैं कि थोड़े टाइम के बाद वो बोर होने लगते हैं। क्योंकि शुरू में क्यूरियोसिटी थी एक दूसरी को जानने का, कोई भी चीज ऐसा नहीं था जो कि उन्हें पता नहीं था थोड़े समय के बाद, और इसके कारण परिड़नाम ये होता है, कि वो दोनों अब वाइब्रेशन के हिसाब से साथ टिकेंगे, या वाइब्रेशन मिसमैच होगी, तो वो दोनों अलग हो जाएंगे। इसलिए अगर आपका एक्स आपसे दूर चला गया है, तो इसके दो रीजन हो सकते हैं, पहला तो ये कोई मेंटल इशू हो सकता है, आपस में कोई कंफलिक्ट हुई है, कोई जगड़ा हुआ हो, उस कंडिशन में अगर वो सच में आपसे प्यार करता है, तो वो वापिस आ लेकिन अब एक गुड न्यूज है, आप अपने अंदर की ताकत से अपने सोल मेट को, अपने प्रेम को अपनी तरफ आकर सित कर सकते हैं, दोस्तों, ये वाइब्रेशन बहुत ही मैगनेटिक है, और हमेशा एट्रैक्ट करती रहती है, और रिपेल करती रहती है, अब इसक के लिए कोई लड़का या कोई लड़की अट्रैक्ट करनी है, उसका तरीका क्या है, दोस्तों, सबसे पहले आप ये समझेए, कि law of focus, जहां कहीं हम अपने energy को focus करते हैं, अपने mind को focus करते हैं, वहीं हमारी energy जाती है, और वहीं हमारी situations life में manifest होने शुरू हो जाते हैं, अब आपको कैसा partner चाहिए, life partner चाहिए, जो भी चाहिए, उसे आप paper पे लिखें, और उसके चारों तरफ arrow बना कर लिखना शुरू करें, उसकी height कैसी होगी, वह दिखने में कैसा होगा, वह कैसा होगा, उसका job profile क्या होना चाहिए, salary क्या होनी चाहिए, वगेरा वगेरा, जितनी detail में आप लिख सकते हो, उतनी detail में लिखो, दोस्तों, there is a law of clarity, law of clarity ये कहता है, कि हमारे brain को clarity पसंद है, जितना जादा हम situation को, जितना जादा हम message को clear करेंगे, हमारा brain उतनी ही जल्दी उसको और तनी ही deeply उसको accept करेगा, मेरे कई दोस्त computer programmer है, वो कहते हैं कि जब हम computer को program देत नहीं लेगा, और result नहीं देगा, आप में से भी जो engineer हैं, वो इस बात को जानते होंगे, तो दोस्तों, यही हमारे brain के साथ भी है, यही same model act करता है, जब हम चीजों को बिलकुल clarify कर देते हैं, तो हमारे brain के जितने भी sensors हैं, वो उसको accept कर लेते हैं, और ना सिर्फ accept करते हैं बलकि वहां के neurons में एक हल चल होती है, और एक नया synaptic connection, एक नया neurological connection बनता है, नई circuit का जनम होता है, और यहीं वो circuit है जो कि नई thoughts को fire करेगी, अब दोस्तों समझने वाली बात यह है, कि हमारी vibration का एक part है, electrical part जो कि हमारे thoughts से बनता है, तो यह thought यहाँ पे जरूरी है, focused thought जो कि brain अपने आप fire करना सीख जाए, अब दूसरा part इसमें यह आता है, वो है कि magnetic part, और magnetism कैसे बनेगी, magnetic part, electromagnetic wave की वो बनती है हमारी feeling से, अब हमने thoughts तो create कर लिया वैसा, लेकिन जब तक thoughts, feeling के साथ match नहीं करेगा, तब तक situations manifest नहीं होगी, तब तक वो हमारे vibration में नहीं जाएगा, और तब तक हम वैसे person को अपनी life में attract नहीं कर पाएंगे, अब आपने देखा होगा, आपके life के example से मैं पूछता हूँ, कि हम अपनी feeling को कैसे change कर सकते हैं, मुझे याद है, 15-20 साल पहले मैं एक film theater में बैठा हुआ था, देख रहा था, घरदवार शायद film का नाम था, वहा से theater की light जाती है, और emergency light on होता है, और वहाँ पर दिखता है कि बहुत सारे लोग, खास करके महिलाएं, बहुत ज़्यादा रो रही थी, उनकी आँखों में आसू थे, वहीं थोड़ी दिर के बाद कोई comedy scene आता है, और सभी के सभी smile कर रहते हैं, हस रहते, इसका reason क्या होता है इसका reason होता है कि हमारे mind में जो image बनती है, जो image बाहर से हो रही थी, जो visualization होता है, वो हमारी feeling को create करता है, तो कहने का अर्थी है कि जब आपने उस person की image अपने आँखों में बना ली है, तो आप feel करें, हम किसी भी काम को करते हैं, उसका एक purpose होता है, हम अमीर क्यों बनना चा हम सफलता क्यों पराप्त करना चाते हैं, क्योंकि लोगों की नजर में अपनी respect को बढ़ाना चाते हैं, हम किसी रिष्टे में क्यों जाना चाते हैं, क्योंकि हम complete feel करना चाते हैं, वगरा वगरा, आपके अलग reason हो सकते हैं, आप उस reason को देखें, और अपने मन में visualize करना इस तरह से आप image को बार-बार bombard करेंगे, emotionally charged situation और visualization के साथ, तो आपके heart से positive emotions निकलनी शुरू हो जाएंगी, और यहीं वो वक्त है जबकि electrical signal और magnetic signal एक resonance में आ जाते हैं, same frequency पे आ जाते हैं, और यहीं पे आपके vibration का जन्म होता है, और वो specific person आपकी life में attract होने लगता है, दोस आज मुझे बहुत time हो गया, 10 साल से ओपर इस काम को करते हुए, counseling को करते हुए, और लोग की help करते हुए, तो आप इसको आजमाएं, और याद रखना, result कब मिलेगा, लोग कहते है, result कब मिलेगा, result तब मिलेगा, जिस दिन की आपकी vibration exactly match कर जाएगी, जिस दिन की आपकी vibration fix होगी और regularly आप same तरकी vibration को अपने body से, अपनी aura से radiate करेंगे, तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने आपकी सवालों का जवाब दे दिया, कि मेरा ex कब वापिस आएगा, क्या मैं अपने ex को फिर से प्राप्त कर सकता हूँ, क्या मैं अपने प्यार को आकर सित कर सकता हूँ, दो कि मैं आपको कुछ दे पाऊंगा, तो जरूर मैं ऐसे वीडियो बनाऊंगा, और दोस्तों मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ Instagram पे जरूर जुड़ें, Dr.P.YushPrabhat महाँ पे सर्च करें, और आप Instagram पे मुझे like कर सकते हैं, दोस्तों इसके साथ ही, आज के लिए thank you, thank you.